नमस्कार दोस्तों, आज के इस वीडियो में हम बात करेंगे राजस्थान के कुछ ऐसे चर्चित गांव जो आपके एग्जाम में पूछे जा सकते हैं। ठीक है, सबसे पहले हम देखते हैं राज्य का पहला सेफ विलेज, यानी राज्य का पहला सेफ विलेज कौन सा है, तो नाम आता है बड़कोचर। दोस्तों बड़कोचर गांव है, ये राज्य का पहला सेफ विलेज है। अब ये बड़कोचर है कहाँ पे, तो याद रखिएगा ये गांव है वो ब्यावर तहसील अजमेर। ठीक है, याद रखिएगा, यानी अजमेर का ये एक गांव है, यानी अजमेर में तहसील है ब्यावर, और ब्यावर ब्यावर तहसील है उसका एक गांव है बड़कोचर। ठीक है, ये राज्य का पहला सेफ विलेज है, याद रखिएगा। उसके बाद में हम बात करते हैं राष्ट्रीय स्तर पर, यानी राजस्थान के कुछ ऐसे गांव हैं जिनको हेल्थी विलेज या फिर हम बात करें हेरिटेज विलेज का दर्जा दिया गया है, वह कौन से हैं। ठीक है, तो राष्ट्रीय स्तर पर राजस्थान के किस गांव को हेल्थी विलेज का दर्जा मिला है, तो नाम आता है जवानपुरा ग्राम पंचायत जयपुर, याद रखिएगा। यानी जवानपुरा ग्राम पंचायत जयपुर राष्ट्रीय स्तर पर हेल्थी विलेज का दर्जा प्राप्त क्या है, ग्राम पंचायत है, याद रखिएगा। इसी प्रकार राष्ट्रीय स्तर पर राजस्थान के किस गांव को हेरिटेज विलेज का दर्जा मिला है, तो आता है नाम झावता ग्राम, ये भी कहाँ पे है, जयपुर में है, याद रखिएगा। इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, यानी जवानपुरा ग्राम पंचायत जयपुर ये हेल्थी विलेज का दर्जा इसे मिला हुआ है, और झावता ग्राम की बात करें जयपुर, इसको हेरिटेज विलेज का दर्जा मिला हुआ है। अब हम बात करते हैं राज्य का पहला ओडीएफ प्लस गांव। अब याद रखिएगा राष्ट्रीय स्तर पर झावता ग्राम को हेल्थ सॉरी हेरिटेज विलेज का दर्जा प्राप्त है, और इसके अलावा जो झावता ग्राम जयपुर है ये राज्य का पहला ओडीएफ प्लस गांव है। ठीक है, ये भी आप याद रखिएगा। ओडीएफ प्लस होता क्या है, तो इसका मतलब होता है खुले से शौच मुक्त गांव। ठीक है, तो वो होता है आपका ओडीएफ प्लस गांव। तो ये राज्य का पहला ओडीएफ प्लस गांव है झावता ग्राम। इसी के साथ साथ ये राष्ट्रीय स्तर पर इसको हेरिटेज विलेज का दर्जा मिला हुआ है। किस ग्राम को, झावता ग्राम को। अब अगला देखिए, एक तो है ओडीएफ प्लस गांव और एक है ओडीएफ प्लस आदर्श, ओडीएफ प्लस आदर्श ग्राम। तो ये आपका गांव है खेरुणा गांव, जो कि पड़ता है बूंदी में, याद रखिएगा। यानी एक बार फिर से मैं आपको बता दूं, जो खेरुणा गांव बूंदी है वो राज्य का पहला ओडीएफ प्लस आदर्श गांव है। ओडीएफ प्लस आदर्श गांव कौन सा है, खेरुणा गांव बूंदी। और जबकि राज्य का पहला ओडीएफ प्लस गांव, सीधा प्लस पूछे तो झावता ग्राम, ओडीएफ प्लस आदर्श पूछे तो खेरुणा गांव बूंदी। इसके बाद में इंपॉर्टेंट हम बात करें तो एक और आता है गांव पाडोली गांव, जहाँ पे हाल ही में पन्ना धाय जो बलिदान और त्याग के लिए जानी जाती है, जिन्होंने अपने पुत्र चंदन का बलिदान दे दिया महाराणा उदय सिंह को बचाने के लिए, वही पन्ना धाय उनके पैतृक गांव जो पड़ता है चित्तौड़गढ़ में, और इस गांव का नाम है पाडोली गांव। यहाँ पे पन्ना धाय की पैनोरमा लगवाई गई है और इस पैनोरमा है वो कितने रुपए की लागत से लगाई गई है? तो चार करोड़, ठीक है। महाबलदायिनी पन्नाधाय की जो पैनोरमा है वो उनके पैतृक गांव पाडोली गांव में, जो कि चित्तौड़गढ़ में पड़ता है, वहाँ पे अभी हाल ही में लगाई गई है। तो याद रखिएगा, ये भी, ये भी इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है, पाडोली गांव का संबंध किस जिले से है, ऐसे भी पूछा जा सकता है, ठीक है। जहाँ पे हाल ही में पन्नाधाय की पैनोरमा लगाई गई है, ये गांव किस जिले में है? तो चित्तौड़गढ़ है, ठीक है। इसके बाद में देखिएगा एक क्वेश्चन और हमने आपके, आपके लिए लिख रखा है, पन्नाधाय प्रतिमा का अनावरण, यानी पन्नाधाय का जो पैनोरमा है वो तो बना है पाडोली गांव चित्तौड़गढ़ में, जबकि हम बात करते हैं कि पन्नाधाय की प्रतिमा का अनावरण वो कहाँ पे किया गया है, तो वो गोवर्धन सागर उदयपुर। और ये जो पन्नाधाय प्रतिमा है इसका आवरण यानी अनावरण किसने किया है, तो वो किया है रक्षा मंत्री राजनाथ सिंह, ठीक है। तो ये दोनों क्वेश्चन भी सेम सेम है, याद रखिएगा, ठीक है। दोनों क्वेश्चन सेम सेम है। ऐसे आपसे पूछे कि हाल ही में पन्नाधाय प्रतिमा का अनावरण कहाँ पे किया गया है, तो गोवर्धन सागर उदयपुर में, जबकि हाल ही में महाबलदायिनी पन्नाधाय का पैनोरमा कहाँ पे लगवाया गया है, तो पाडोली गांव चित्तौड़गढ़, ठीक है, पाडोली गांव चित्तौड़गढ़। इसके बाद में देखिए हमने ये सारी बात कर ली। अब आता है एक बेहतर जल प्रबंधन, ये इंपॉर्टेंट क्वेश्चन बनता है कि हाल ही में राजस्थान का कौन सा गांव बेहतर जल प्रबंधन के लिए चर्चा में है, ऐसा क्वेश्चन बन सकता है एग्जाम में, बहुत इंपॉर्टेंट है। गांव का नाम आता है लापोड़िया गांव, लापोड़िया गांव जो कि कहाँ पे है, जयपुर में पड़ता है। तो याद रखिएगा जो लापोड़िया गांव है ये जयपुर में पड़ता है, ये बेहतर जल प्रबंधन के लिए हाल ही में चर्चा में है, ठीक है, याद रखिएगा। इसके अलावा जयपुर के तीन ग्राम प्रमुख है, एक तो है लापोड़िया गांव जो कि बेहतर जल प्रबंधन के लिए जाना जाता है, एक आपका राष्ट्रीय स्तर पर हेल्थी विलेज का दर्जा प्राप्त है वो है जवानपुरा ग्राम पंचायत जयपुर, एक है हेरिटेज विलेज राष्ट्रीय स्तर पर हेरिटेज विलेज का दर्जा प्राप्त गांव है वो भी जयपुर का है जावता ग्राम। और इसी के साथ ये जावता ग्राम के बारे में दो फैक्ट याद रखना है, ये राष्ट्रीय स्तर पर हेरिटेज विलेज का दर्जा इसे प्राप्त है और ये राज्य का पहला ओडीएफ प्लस गांव है, ठीक है। कौन सा ग्राम? जावता ग्राम, ठीक है। इसके अलावा देखिए एक नाम लिखा हुआ यहाँ पे मिल रहा है आपको, जीवाणा, जीवाणा गांव जो कि सिंदूरी अनार के लिए वर्तमान में चर्चा में है। अगर आपने सुजस जो पढ़ा है तो वहाँ पे ये मेंशन किया गया है जीवाणा जो कि सिंदूरी अनार के लिए फेमस है, और ये जीवाणा दोस्तों जालोर जिले में पड़ता है, ठीक है। और यहाँ पे वर्तमान में अगर मैं आपको बताऊं तो इस जीवाणा में उच्च क्वालिटी के जो सिंदूरी अनार है वो यहाँ पे पैदा होते हैं, ठीक है। और यहाँ पे चार जो मंडियाँ हैं वो संचालित है वर्तमान में जीवाणा में। और इसके अलावा ये जो उच्च क्वालिटी के सिंदूरी अनार हैं उनकी खरीद के लिए व्यापारी दूर दूर से आ रहे हैं, जैसे हमारे पास स्टेट पड़ता है गुजरात, महाराष्ट्र, यहाँ से भी लोग आ रहे हैं। इसके अलावा नेपाल, दुबई, वहाँ से भी व्यापारी है वो इन अनारों को खरीदने के लिए आ रहे हैं, ठीक है। तो इसलिए ये जीवाणा जालोर का चर्चा में है। इसके अलावा देखिएगा एक नाम मैंने लिख रखा है धूलखेड़ा जीपिया।
धूलखेड़ा जीपिया, जो कि हाल ही में लोहे के भंडार यहाँ पे मिले हैं और ये भीलवाड़ा में पड़ता है, ठीक है। ये प्रश्न देखिएगा इंपॉर्टेंट बन जाता है, क्यों बन जाता है, एक प्रश्न मैं आपको और बताता हूँ। पीछे एक एग्जाम हुआ था, उसमें देवतलाई पूछा गया था कि देवतलाई क्षेत्र है भीलवाड़ा का, वो वर्तमान में किस खनिज के लिए फेमस है, यानी किस खनिज के लिए चर्चा में रहा, तो वो सोने के लिए चर्चा में, यानी चर्चा में रहा, ठीक है। इसके अलावा अब वर्तमान में अगर हम बात करें तो धूलखेड़ा जीपिया है, वो भीलवाड़ा का एक गांव है या स्थान आप कह लो, जो कि लोहे के भंडार यहाँ पे मिले हैं, तो इसलिए ये चर्चा में है, ठीक है। एक यहाँ पे मैं लिख देता हूँ देवतलाई, यहाँ पे लिख देता हूँ देवतलाई, ये भी भीलवाड़ा का है, ठीक है। और ये किसके लिए चर्चा में रहा था, या फिर यहाँ से किस खनिज का उत्पादन होता है, तो सोने का, ठीक है, यानी सोने के भंडार यहाँ पे थोड़े बहुत मिले थे, तो ये चर्चा में रहा था। तो आज हमने इतने गांव की बात करी। इसके अलावा यहाँ पे एक नाम आपको और मिल रहा है, मांडल। ये क्वेश्चन पूछा गया है एग्जाम में कि ऐसा कौन सा स्थान है जहाँ पे सभी जो बिजली तारे हैं वो भूमिगत हैं, तो वो आपका है मांडल भीलवाड़ा। ये क्वेश्चन भी इंपॉर्टेंट बनता है, एग्जाम में पूछा गया है, ठीक है, याद रखिएगा। तो इतने मैंने आपको गांव बताए राजस्थान के जो हाल ही में चर्चा में है और आपके CET EXAM में आ सकते हैं। तो ये वीडियो आपको कैसा लगा आप कमेंट बॉक्स में जरूर बताइएगा, और मैं साइड में हो जाता हूँ और आप इसका स्क्रीनशॉट ले लेना, नोट्स अच्छी तरीके से बना लेना, क्योंकि यहाँ से एग्जाम में क्वेश्चन आने के चांस ज़्यादा रहते हैं। धन्यवाद दोस्तों, मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में।